नमस्ते दोस्तों मेरा नामी प्रियावरत एल्फिल टेक्निक्स में आपका स्वाधत है पिछले वीडियो में हम लोग देखे थे कि कैसे फ्रीलांसर पर एकाउंट बनाके हम लोग ऐसा कवा सकते हैं पार्ट टाइम और फूल टाइम जोग कर सकते हैं किसे तो अगर आप इस पर नहीं हो या फिर वो वीडियो आपने नहीं देखें तो डेस्क्रिप्शन पर में लिंक डाल दिया हूँ आप वहां से जाके क्लिक करके देख सकते हैं तो आज चलिए हम लोग डिसकस करेंगे कि टिप्स और ट्रिक्स के बार में मैं कुछ शेयर करूंगा जिससे आप ज सब डेट आते रहता है कि क्या क्या प्रोजेट से हो टा है यहां पर की एक निट्स से पहले यह वहा है यह भी धिल्स में कोई सादी लेलेते हैं मैं यहां पर यह बला लिया था तो यहां पर छलने हम लोग देखते हैं कि यह जो डिटल से प्रोजेट का डिटल से तो यहां पर जब आप प्रोजेक्ट पर जाएंगे यहां पर देख सकते हैं आप लोगों ने क्या क्या प्रोजेट डाल रुखे हैं यह सब यहां पर आप देख सकते हैं दो मिनिट से पहले यह जो प्रोजेक यह पोस्त हुआ थे तो दो मिट के अंदर आप सकते हैं कि कि कितना सरा पूंड़ल यहां पर है तो इन लोग के साथ आपको Dry करने कहना है आपका आपका कमपेटिचन जो है रैयार फिर एन लोग के साथ है तो इन लोग को कैसे हरा के आपको आगे बना यह हमेशा सोचना है तो यहाँ पर मैं एक छोटा कुछ तीन चार टीप्स बताऊंगा जिसे आप अच्छे से कमा सकते हो तो चलिए हम लोग यहाँ पर देख सकते हो चलिए यह वाला प्रोफाइल ले लेते हैं टॉप राइटिंग गुरूप यहाँ पर देख सकते हो कि 97% कमपलीशन यहाँ लिखागा और 127 जो रिवूज इनको मिले है तो 4.8 रेटिंग है इनका तो यहाँ आप देख सकते हो आपको क्या करना है टिफ्स में एक चीज बताओ का आपको बिल्कुल पूरा कॉपीपेश नहीं करना है आपको क्या करना है सिंप्ल सा इनका जो कॉंटेंट है इनको रिलेट करके कुछ अपने से लिखना है आपका प्रफाइल में या फिर प्रपोजल में आप जैसे यहाँ पर प्रपोजल के लिए जाओगे आप फुद लगाने जाओगे तो यहाँ पर आपको खुछ से वो लिखना पड़ेगा इसका related like क्या इनको ज्यादा experience है और आपको बिल्कुल experience नहीं है यह tips and tricks जो है मैं share कर रहा हूं जिनलों यहाँ पे नए है यहाँ फिर जो freelancer में नए है उन लोग के end users के लिए तो यहाँ पे आप copy कर सकते हैं नहीं तो पूरा copy कर रहेंगे तो पता चल जाएगा रिपोर्ट करने के बद आपका account जो है वो हटा दिया जा सकता है कुछ दिन के लिए तो आपको पूरा copy नहीं करना है कोई साभी account लेना आपको देखना अच्छे से क्यों लोग क्या लिख रहे है और जो proposal है जो project का detail है उससे match कर रहा है कि नहीं यह चीज़ बहुत जरूरी है कोई कुछ भी लिख दे उससे कुई फरक नहीं पड़ता है को मतलब नहीं है अगर आपका जो details आप भर रहे हो यहां पे प्रोजेट्स में अगर यह project जो है project details का related अगर कुछ भी आप काम नहीं कि हो या पिर experience नहीं है तो आपको फाइला नहीं होगा पहला tips यह है दूसरा tips यह है कि आपको कि यहां पर जो लिखा हुआ है कि range जो है मैं बिछले वाज़े से बोला था सेम चीज कि यहां पर जो यह दे रहे 30 डॉलर से लेके 250 डॉलर इतना दिन का अंदर इसको नहीं इतना ही आपको मिलेगा 250 डॉलर के बिच में तो आपको यह करना है कि आपको पत करना है अगर वो नहीं निखा हुआ है तो आप साथ दिन या फिर पास दिन उसी हिसाब से देख लेना पहले यहां पर चल जाना लोग कैसे लिखे हैं तो उसी हिसाब से जिन लोग experience holder है तो उनलोग को देखके उनलोग का जो बीड है उनलोग का देखके आपको पता चल जा तीस डॉलर ही ले लेना तीस डॉलर और यहां पर बहुत सारा कुछ matter करता है आपको क्या पता क्या नहीं बगरा बगरा यह सब matter करता है दूसरा टीप यह तीसरा टीप यह है कि आप जबी भी एक बीड डालते हो या पर बोजल में आपका नाम डालके यहां पर जो description में डा क्या क्या करके place build करने के बाद आपको कुछ time के बाद message आता है यह यह platform पर आपको message यहां पर है मेरा वैसे ही कुछ message आएगा जो project order के तरफ से means project का जो owner है उनके तरफ से तो उसके आपको क्या करना होता उन लोग आपसे बात करते हैं like आपको आपके पास कुछ experience है की नहीं क्या है क्या नहीं हूँ आप लोग आपको पूछते हैं तो अगर वहां पर आप क्या कर सकते हो आपके खुछ के बार में जब बोलते हो आप यहां पर क्या कर सकते हो आप कुछ से अपना जो है आपका resume हो या फिर video वहां में जैसे बोला था अगर मान लीजा कि data entry अगा में तो आप यहां पर क्या कर सकतो data entry का या काम करके विडियो बनाएना जिसमें आप data entry कुद कर रहे हो like type writing हो या फिर कुछ भी हो उस पर आप video चलय अग्यक करताए चलंकर दल से ट कहते हो तके अनको हुआ पता चले कि आपका कतना स्पीड में आप कर रहे हो आख एक में पहले हो वाट कार मि'T्या आफिके से विना घलती कहेतां इसके कर रहे हो काम क्या नहीं कर रहे हो उनको सब पता चले रहेगा तो वो बेटर आइडिया है तीसरा चीज सबसे चौथा चीज जो है सबसे इंपोर्टेंट है जो आख बोल सकते हैं ब्रहमास्तर है यह कोई कभी सेर नहीं क्या होगा यह जो चीज में बढ़ाने जा रहा हूं तो ध्यान से सुनिये आखरी में में बढ़ाने जा रहा हूं इस पर क्या करना है यहां पर जो होता है यह जो चीज होता है यह मैं चीज है आपके पास कितना रिव्यूज है और कितना रेटिंग है कितना रिव्यूज है और कितना पुराना आपका एकाउंट है अगर आप यहां पर ने हो बहुत दिन के बाद आपको प्रोजेट कुई भ पिर job कर रहा कही है और आपके आहसपास में कूई बंदा है जो काम कर रहा है कर ना चाह रहा है यह अगर आप स्टुडेंट हो कॉलेज में पढ़ रहे हो आपका दोस्ते हैं जो physics या फिर chemistry record आप उसको लिखना है लाइब रेकॉर्ड लिखना है अगर उसको लिखना है तो आप उससे वो रेकॉर्ड ले सकते हो लिखने के लिए उन प्रोजेट ले सकते हो और क्या करना है आपको जो दोस्त है उसको एक काम बनाना है यहां पर फीलेंसर पर कि मेरा ये काम है मेरे को लिखना है इतना दिन मे तो आप यहां पर क्या कर सकते हो दोस्कों गुलना हो एकांट खुलेगा और उसका जो प्रोजेट आपको लेना है आप चाहे खतम करो या ना करो वह मेंटर नहीं करता है बस इतना वह करना चाहिए कि वह जैसे ही आप 3-4 दिन के बाद उनको गुलना है कि आपका दोस्कों व अगर जैनुरली आप काम करना अपना कुछ में चोटा चोटा टाइप रेटिंग वहला काम होता है अगर कुछ भी आप काम करते हो तो यहां पर दोस्कों बस आके यहां पर निया काम खुलके आपको एक बार रिव्यू दे दे आपका जतना रिव्यू बनेगा उतना ही प्लस माइनस पॉइंट होता है कोई भी चीज का गलत तरीका से इसको यूज नहीं करना है पांच-दस या फिर पंदरा भी इस एकाउंट आप खुद बना लो और उसके बाद खुद को ही रेटिंग रिव्यू दे दो तो उससे कोई फायदा नहीं है क्योंकि फील एंसर जो ह कि यह कोईन का साइट है जहां पर यह पकड़ाया जा सकता है और उसके बाद क्या होता है आपका जो एकाउंट हो ब्लोग हो जाएगा क्योंकि एक-एक एक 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 खुल के अगर आप किसी को भी एसे रिव्यू देते रहोगे तो तुरंद पता चल जाता है मेरे मानों तो आप दो तीन दोस्कों बोलना कि नया अकाउंट खुल के आपको काम देके उस दिन क्या दो आपको रिव्यू अगर देगा ऐसे एक-दो मैना के अंदर दीन चारी मिल जाते तो बहुत सही है उससे आप बहुत आगे बढ़ सकते हो और बहुत अच्छा कमा सकते हो अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक किजिए शेर किजिए क्योंकि यह जो टेकनिक है आखरी में बहुत इंपोर्टेंट है और इससे आपको बहुत फाइदा मिल सकता है तो अगर यह वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज सस्थ्प्राइग किजिए मैं